प्लीज एक सेकंड, नहीं नहीं प्लीज मेरी पहले ये बात ये बात मुकम्मल नहीं।
सुन ले अगर जरूरी है जावेद लतीफ साहब वक्त की किल्लत होती सवाल सुन ले मैंने नहीं जाना इन कानून आपको जो आज लेवल प्लेइंग फील्ड नजर नहीं आ रही, इसी की वजह से हर सर्वे के अंदर मुस्लिम लीग नून जीरो बट्टा जीरो या अभी आपका pmln डिजिटल जो है उसके पोल के ऊपर जो परसों हुआ है, नून लीग को सोलह परसेंट वोट मिले, pti को अस्सी फीसद से ज्यादा वोट मिले, पीपल्स पार्टी को दो फीसद मिले। ये एक पोल है, हर हर किया हुआ पोल जो है मुस्लिम लीग नून के लिए शिकस्त है। ये
कोई कोई जरूरी तो नहीं है ना कि मेरी मर्जी का आप सवाल करें और ये जरूरी नहीं है कि मैं आपकी मर्जी का जवाब दूं।
बिल्कुल सही।
imran khan के पेंडिंग केस जो हैं, जो फॉरेन फंडिंग है या दीगर केसेस हैं, उनके फैसले हो रहे हैं। और क्या मेरे छह सात साल से जो केस पेंडिंग है, बेगुनाह होते हुए मुझे सजा दे दी गई, वो उनके फैसले हो रहे हैं?
बहुत ही इलेक्शन हो, किसी नेशनल असेंबली की सीटें हो, आप लोग कुछ भी नहीं आप लोगों ने निकाला। कराची की बाईस सीटें हैं, उधर तो कोई नुमाइंदगी नहीं है आप लोगों की। और, और सर इसी बात के ऊपर कराची के अंदर आपका एंटी एमक्यूएम वोट रहा है, जितना भी थोड़ा रहा है वो एंटी एमक्यूएम नारों के ऊपर ही रहा है आपका।
खान का तल्लक है यकीनन जहां।
आज आप लोग जाके उधर क्या बेचेंगे कि जो कुछ कहा वो माजी का था और आज वो अप्लाई नहीं होता। और
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, नून लीग ने सोलह माह में कुछ भी डिलीवर ना किया। इस पर बात करते हुए mehar bukhari ने आज मियाँ जावेद लतीफ़ से लाइव शो में ऐसे टफ सवाल किए कि मियाँ जावेद लतीफ़ किसी भी सवाल का कोई खातिर ख्वाह जवाब ना दे सके और मियाँ जावेद लतीफ़ के लिए अपनी पार्टी को डिफेंड करना भी मुश्किल नज़र आया। मियाँ जावेद लतीफ़ को mehar bukhari ने ऐसी खरी खरी सुनाई कि मियाँ जावेद लतीफ़ और mehar bukhari दोनों के दरमियान तल्ख कलामी हो गई। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं।
हरीफ और आज के हरीफ ये कहते हैं कि ड्यू प्रोसेस के तहत मिलना चाहिए, जमानतें भी हैं, उनका भी ड्यू प्रोसेस होना चाहिए, मगर सर इसे कतई नजर मेरी मेरा सवाल सर ये क्या अगर आज आप सर माजरत सवाल तो सुन लेना, सवाल सुन ले अगर जरूरी है जावेद लतीफ साहब वक्त की किल्लत होती सवाल सुन ले, मैंने नहीं जाना इन कानूनी चारों में बहुत किए, दो दो हफ्ते इसके ऊपर बहस की है।
अच्छा चलें, अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड मेहर, एक सेकंड, नहीं नहीं मेहर एक सेकंड प्लीज, एक सेकंड, नहीं नहीं प्लीज मेरी पहले ये बात ये बात मुकम्मल होने दे।
जावेद लतीफ साहब ये आपको जो आज लेवल प्लेइंग फील्ड नजर नहीं आ रही, इसी की वजह से हर सर्वे के अंदर मुस्लिम लीग नून जीरो बट्टा जीरो या अभी आपका pmln डिजिटल जो है उसके पोल के ऊपर जो परसों हुआ है, नून लीग को सोलह परसेंट वोट मिले, pti को अस्सी फीसद से ज्यादा वोट मिले, पीपल्स पार्टी को दो फीसद मिले।
नहीं
ये एक पोल है, हर हर किया हुआ पोल जो है मुस्लिम लीग नून के लिए शिकस्त है, यही वजह है
अच्छा ये नहीं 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 मेहर, नहीं नहीं मेहर, ये आपकी सोच, अप्रोच और आपके खाम ख्याली तो मैं कह सकता हूँ माजरत से, मगर मैं आपको, मैं एक सेकंड, अब मुझे मौका देना प्लीज, प्लीज आपने सवाल किया मुझे मौका दें, इस तरह मुनासिब नहीं है, इस तरह मुनासिब नहीं है कि आप अपनी मर्जी का जवाब भी लेना चाहती हैं, ये तो मुनासिब नहीं है।
सर। मेरी सर pmln डिजिटल आपका प्लेटफॉर्म है सर, मेरी सोच और अप्रोच को ना तनकीद बनाए ना, पहले आप ये तो ना कहना बिस्मिल्लाह, बट मेरी सोच और अप्रोच नहीं है ना सर, मगर मेरे मत्थे तो ना लगाए ना, आपके प्लेटफॉर्म से पोल्स होते हैं फिर वो आप लोग खुद डिलीट कर देते हैं और हमारे मत्थे लगा देते हैं।
नहीं नहीं आप आप बात करती हैं, नहीं मेहर, अगर आप सवाल करती हैं तो दूसरे को मौका दें कि अगला जवाब दे सके, आपकी मर्जी का जवाब ना हो।
बिस्मिल्लाह बात कीजिए, but just don't attribute something I have not done.
कोई कोई जरूरी तो नहीं है ना कि मेरी मर्जी का आप सवाल करें और ये जरूरी नहीं है कि मैं आपकी मर्जी का जवाब दूं। मैं तो आपको ये कह रहा हूं कि आप आ, आप ये बात कह रही हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड में आपको ये कह रहा हूं कि दो हज़ार चौबीस के इंतखाबात से पहले मेरे भी केसेस हैं और चेयरमैन pti के भी केस पेंडिंग है।
बिल्कुल सही है सर, बी फैक्चुअली करेक्ट।
मैं आपसे ये गुजारिश कर रहा हूं, ये होना चाहिए, आपके तवस्सुत से दोहरा देता हूं कि भाई एक टाइम फ्रेम दें, अदालतें दें और ये बताया जाए सॉरी वक्त का तयन किया जाए। मेरा आइन कानून के मुताबिक जो फैसला बनता है मेरे मत्थे लगा मारा जाए और जो चेयरमैन pti का फैसला आइन कानून के मुताबिक बनता है उसके मत्थे मारा जाए, ताकि लोगों को पता चल सके कि मैं गुनाहगार हूं या वो सादिक और अमीन है। अगर आप ये फैसला भी नहीं करते तो ये कैसा लेवल प्लेइंग फील्ड है भाई, कैसा इंसाफ है? इंसाफ तो वो होता है जो हर वक्त हो। दोनों के केसेस मौजूद हैं और दोनों का केस फिक्स किए जाएं और जो आइन कानून के मुताबिक imran khan को इंसाफ मिलना चाहिए, आइन कानून के मुताबिक मुझे भी इंसाफ मिलना चाहिए। इसमें क्या गलत है?
तो ऐसा नहीं हो रहा आज।
मैं, आप, आपको नजर ही आ रहा है क्या imran khan के पेंडिंग केस जो हैं, जो फॉरेन फंडिंग है या दीगर केसेस हैं, उनके फैसले हो रहे हैं?
मैं तो आप
और क्या मेरे छह सात साल से जो केस पेंडिंग है, बेगुनाह होते हुए मुझे सजा दे दी गई, वो उनके फैसले हो रहे हैं?
बहुत मसलन कौन से लोग आए हैं सर आपके साथ? खुसरो बख्तियार वगैरह ये सारे तो अभी
नहीं, आप उनकी उनके नाम ना लें जो हर मौसम में।
आप बता दें कौन आया है। हाँ,
जी, मैं मैं अपनी जमात के लोगों की बात करता हूँ। खुसरो बख्तियार ना पहले जमात में थे, वो तो मौसम के मुताबिक आते जाते रहते हैं ऐसे लोग।
ये जनूबी पंजाब, जनूबी महाज तो आप ही से टूटा था, मगर जनूबी महाज और ये तो सारे मौसम के ही परिंदे हैं ना सर, कभी आप लोग मिला लेते हैं, कभी कोई और मिला लेता है।
नहीं, लेकिन वो नहीं, लेकिन मेहर जो जनूबी पंजाब जो ब्लाक बना था या जनूबी पंजाब महाज बना था, उनमें से किसी एक को भी हमने नहीं लिया।
सर आपका कौन सा ऐसा आज का इत्तेहादी है जिसको आप सेम पेज पे लाने की बात कर रहे हैं, जो मौसम को या दर्जा हरारत को देख के फैसला नहीं करता, चाहे वो एमक्यूएम हो, चाहे वो बाप पार्टी हो, जिसकी इस्तिलाह खुद maryamnawaz साहिबा ने कॉइन की थी, आज वो भी पै दर पे आप में शामिल हो रहे हैं, एमक्यूएम भी आपके साथ अलायंस कर रहे हैं, तो सारे माजरत के साथ आप ही की दी हुई टर्म मौसमी लोग ही हैं ना
नहीं, देखें, जहां तक कराची की आप बात करते हैं जो एमक्यूएम के हवाले से, तो एमक्यूएम के हवाले से बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात थे, मगर जब वो तब्दील हुए तो उसके बाद वो कौमी धारे में भी शामिल हुए और उसके बाद उन्होंने अलायंस दो मुख्तलिफ जमातों से भी किया, यहाँ तक कि कौमी हुकूमत बनी उसका भी हिस्सा वो रहे। अब वो चीज़ तो उनमें रह नहीं गई। जहाँ तक तल्लक है कि 2018 के इंतखाबात में उनको क्या इलेक्शन आज़ादाना लड़ने दिया गया था, और आज जो हम उनके साथ अभी इत्तेहाद करने जा रहे हैं तो उसमें आप ये देख लें कि वो लोग या हमारे कई जगहों पे उम्मीदवार जो हैं हमारे पास कमज़ोर हैं, वहाँ उनके पास उम्मीदवार बेहतर हैं, हमारे पास वोटर ज़्यादा है।
सर। सिंध में तो आपकी कोई स्टैंडिंग ही नहीं है ना माजरत के साथ, या मलीर या वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के अंदर नून के थोड़े से वोट हैं, लेकिन चाहे सूबाई इलेक्शन हो, चाहे आपका बल्दियाती इलेक्शन हो, किसी नेशनल असेंबली की सीटें हो, आप लोग कुछ भी नहीं आप लोगों ने निकाला।
तो ये
कराची की बाईस सीटें हैं, उधर तो कोई नुमाइंदगी नहीं है आप लोगों की, तो उनको तो कम ही मिलता है आपसे, मगर पोस्ट इलेक्शन शायद एक आपकी आपके साथ खड़े हो जाए।
नहीं नहीं
बाप का बताइए सर, बाप के साथ भी अब इल्हाक इलेक्शन की बा, बात हो रही है, बाप के हवाले से तो बड़ी रिजर्वेशन रही है आपकी जमात की।
नहीं, बात यह है कि अगर मेहर आप कराची की पहले अगर इजाज़त दें तो मैं एक जुमले में कह दूं, आप जो कह रहे हैं ना कि आपका कुछ भी नहीं है। आपको शायद फिर भूल रहे हैं कि कराची अंदरून सिंध हमारे पास कितनी सीटें होती थीं। बदकिस्मती से पिछले पंद्रह सालों से एक नेशनल अप्रोच से कि नेशनल जमातों को महदूद ना किया जाए, हमने वहाँ काम करना या तवज्जो देनी अपनी जमात पे छोड़ी, जिसका खमियाजा हमने भुगता, बल्कि रियासत ने भुगता, उस सूबे ने भी भुगता। अब हम ये समझते हैं कि सिंध के लोगों को या सिंध की जमात को जिस तरह तवज्जो की ज़रूरत थी, आज हम वो तवज्जो वो मांगते हैं जो वो हमें देनी चाहिए, हम दे रहे हैं। अब जहाँ तक बलोचिस्तान का तल्लुक है, यकीनन वहाँ
और, और सर इसी बात के ऊपर कराची के अंदर आपका एंटी एमक्यूएम वोट रहा है, जितना भी थोड़ा रहा है वो एंटी एमक्यूएम नारों के ऊपर ही रहा है आपका। आज आप लोग जाके उधर क्या बेचेंगे कि जो कुछ कहा वो माजी का था और आज वो अप्लाई नहीं होता? और अब बलोचिस्तान अवामी पार्टी जिसको आपको जीते हुए सेनेट के इलेक्शन आप लोग हार गए,
नहीं, चीज़ें देखें वक्त के साथ नहीं नहीं मेहर, वक्त के साथ सोच अप्रोच वहाँ के लोगों की जिनकी जमात का आप जिक्र कर रहे हैं, बहुत से चीज़ें तब्दील हो चुकी हैं और उनके जो यकीनन उस वक्त के सरबराह थे, उनके हट जाने के बाद उनकी सोच में बहुत बड़ी तब्दीली आई है, उनके वर्कर में बहुत बड़ी तब्दीली आई है। हैं और वो
बलोचिस्तान अवामी पार्टी पे आप comment नहीं कर रहे, अभी अभी हाल ही के आपके रिजर्वेशंस थे और अब आगे बढ़ते हुए क्या फिर आप लोग सबको सेम पेज पे एक नेशनल गवर्नमेंट बनाने के लिए लेकर आ रहे हैं सर, या फिर पीपल्स पार्टी को अंदरून सिंध तक महदूद करने के लिए सारे अलायंसेस बन रहे हैं?
मैंने आपको पहले अर्ज की, नहीं नहीं, कतन किसी जमात को महदूद करने के लिए नहीं, एक कौमी अप्रोच से आप कह सकते हैं, आप ये कह सकते हैं कि हमें वाज़ेह अक्सरियत भी मिल जाए इंशाअल्लाह, जो कि मिल रही है, इसके बावजूद भी हम तीनों सूबों की जो छोटी बड़ी जमातें होंगी उनको भी हुकूमत का हिस्सा बनाने की ख्वाहिश रखते हैं और ये कौमी ज़रूरत है।
सदर मुमलिकत ने खत लिखा है काकड़ साहब को, वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म को, इलेक्शन कमीशन से भी चार्टर ऑफ डिमांड्स दी हैं तहरीक इंसाफ को कि मसावी हकूक फराहम किए जाएं, लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, आज़ादाना इंतखाबात को यकीनी बनाया जाए, मसावी हकूक का जिक्र कर रहे हैं।
क्या आज भी मेरे लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है? क्या मेरे लिए आज इंसाफ है? क्या प्री पोल रिगिंग जिसको आप कहते हैं वो आज नहीं है? मुझे आज अच्छा उस वक्त लगता जब लोगों की जहन साजी की जा रही थी, आठ दस साल की जाती रही और हजारों लोगों पर मुश्तमिल कौमी वसाइल उनके लिए झोंक दिए गए, मुझे लुटेरा चोर डाकू कहने के लिए, मुझे ये कहने, हाँ नहीं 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 है, नहीं है, इसलिए नहीं है कि आज अगर तो वही तबका, वही ज़राए अबलाग, वही सोर्स जो हैं, वही लोगों की ज़हन साजी करने वाले आज आके कहें मेरे केसेस सात आठ साल से जो पेंडिंग हैं, मेरी अपीलों पे अभी तक फैसला नहीं हुआ, अभी सिर्फ सुनने के लिए कहा गया कि हम सुन सकते हैं तो शोर उठ गया है कि जनाब मुस्लिम लीग के लिए जो है वो राहें खोल दी गई हैं।
तो आज आपको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं लग रही जावेद लतीफ साहब? आज लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है
मुझे ये बताएं कि क्या मुझे इंसाफ नहीं मिलना चाहिए और क्या इलेक्शन 2024 से पहले नहीं मिलना चाहिए?
सर, इंसाफ मिलना चाहिए। आपके हरीफ कहते हैं, आपके आपके सोलह माह के।
ने देखा कि मियाँ जावेद लतीफ़ से जब mehar bukhari ने कहा कि आप कराची में एमक्यूएम और बाप पार्टी से इत्तेहाद करके क्या डिलीवर करेंगे जो आपने पिछले सोलह माह में नहीं किया? अब आप अवाम को कैसे एग्री करेंगे कि पहले हम सोलह माह में आपको कुछ ना दे सके मगर इस मरतबा आपको डिलीवर करेंगे? नाज़रीन, नून लीग को अपनी शिकस्त यकीनी नज़र आ रही है, इसीलिए वो एम क्यू एम और बाप पार्टी के साथ मिल के कोलिशन गवर्नमेंट बनाना चाहते हैं। इनके अपने डिजिटल अकाउंट के मुताबिक सोलह फ़ीसद वोट नून लीग को पड़ा है, जबकि imran khan को अस्सी फ़ीसद वोट पड़ा है। imran khan की मकबूलियत अभी भी अरूज पर है। नाज़रीन, आपका क्या ख्याल है, अगर साफ़ और शफाफ इलेक्शन हुए तो नेक्स्ट वज़ीर आज़म कौन बनता हुआ आप देख रहे हैं? आप अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।